Hi all, आजकल vacation mode चल रहा है, पूरा जून का महीना जो आपका है न, utilize करने का है, अब आप कहेंगे मैं तो बोलती है सिर्फ पढ़ने के लिए, एक महीना, ये पूरे साल कभी नहीं आएगा, Schools के साथ, Accountancy की Practice, that is a very difficult thing, क्योंकि आपके Schools के ही इतने आपके बर्डन होते हैं, तो इस one month को आपको कैसे utilize करना है, कैसे plan out करना है, ये सब आपके हाथ में है, Accountancy के लिए कम से कम, कम से कम, two to three hours, अगर आपने daily basis पे निकालके, अपने थोड़े से concept strong कर लिए ना, तो पूरे साल उसकी जुरत नहीं पड़ेगी, ये बहुत ही important time पे, इस time में अगर partnership बहुत अच्छी हो गई, तो क्योंकि जून, जुलाई, अगर सितंबर, ये चार महीन के लिए आपके पास दो और books हैं जो करनी हैं, और आपके November से pre-board हैं, तो better है कि इस वाले time को इस तरीके से हम utilize कर लें, कि हम बाद में regret न करें, और मैं बता रही हूं, thank you मुझे जरूर बोलोगे, अगर ये time बहुत अच्छा utilize हो गया, thank you